हेलो एवरीवन, फिर से आपके लिए लेकर आए हैं new topic yoga preventive measure for life style disease, और जो कि सारे के सारे MCQs हैं जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। पूरे चैप्टर से 9 MCQs को निकाला गया है, तो इनकी भी आप तैयारी करते चलें जो एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरीके के वीडियो कंटिन्यू आपको मिलते रहेंगे। तो बिना कोई देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Which gland is associated with diabetes? Endocrine gland, pituitary gland, pancreas gland and hypothalamus gland. तो यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा गया कि कौन सी यहाँ पर ग्लैंड जो ग्रंथ दी है या किस ग्लैंड की वजह से डायबिटिक होता है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा पैंक्रियाज ग्लैंड। तो डायबिटिक पैंक्रियाज की वजह से होता है, जब पैंक्रियाज में इंसुलिन बनना बंद हो जाता है या इंसुलिन कम मात्रा में बनता है तब डायबिटिक की समस्या हो जाती है। Question number 2, polyuria is associated with. तो पोलीयूरिया होता क्या है? पोलीयूरिया में एक्चुअली होता क्या है, उसमें पेशाब ज़्यादा मात्रा में बनने लगता है, यूरिन ज़्यादा बनने लगता है। तो यहाँ पर अगर करेक्ट आंसर देखेंगे तो होगा डी, एक्सेसिव यूरिनेशन। इसका मतलब जो यूरिन होता है वो अत्यधिक मात्रा में बनता है। Bhujangasana is also known as, Bhujangasana को हम लोग जानते हैं कोबरा पोज के, ठीक है, कोबरा पोज बोलते हैं भुजंगासन को या कोबरा पोस्चर भी कहते हैं। Which asana can be suggested as a preparatory asana for Pawan Muktasana. तो यहाँ पर दिया गया है कि पवन मुक्तासना अगर नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी जगह पर कौन सा आसन किया जा सकता है। तो पवन मुक्तासन जो आसन होता है उसमें हम पीठ के बल लेट के अपने पैरों को छाती पर दबाने की कोशिश करते हैं। अगर वो आसन नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर भुजंगासन को आसानी से कर सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं पवन मुक्तासना का काम करेगा। At point is blood pressure considered high. यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि किस पॉइंट पर ब्लड प्रेशर हाई कंसीडर्ड किया जाता है। तो अगर आप हाई देखेंगे तो स्टेज 1 पर तो ये वाला हो जाएगा ऑप्शन सही, 80 to 130 high considered किया जाता है। अगर स्टेज 2 पर आएंगे तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, 90 to 140। अगर इससे भी ऊपर स्टेज पर आएंगे लास्ट पर तो ये वाला ऑप्शन सही होगा, 120 to 210। तो यहाँ पर जो ऑप्शन तीनों दिए गए हैं वो सही हैं, मगर according to question correct answer is D. Which asana suggested for low back pain is contraindicated for sciatica. अगर साइटिका की समस्या हो गई तो यहाँ पर कौन सा ऐसा आसन आप करेंगे कि जिसकी वजह से साइटिका की समस्या दूर हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा बी, शवासन। शवासन में आप आराम से लेटकर रिलैक्स करेंगे तो ये साइटिका की समस्या को ज़्यादा से ज़्यादा दूर करेगा और जो लो बैक पेन होता है उसकी समस्या भी कम होती जाएगी। What causes an asthma attack. तो अस्थमा अटैक होता है उसका कारण क्या होता है?
एलर्जी होती है, स्मोक होती है, एक्सरसाइज होती है, ऑल ऑफ the above होता है। तो अगर इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो जो अस्थमा का सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है एलर्जी। आपको किस चीज़ से एलर्जी है, डस्ट से एलर्जी है, तो इस वजह से अस्थमा हो जाता है। Poor exchange of oxygen and carbon dioxide in an individual is the result of. अब जैसे आप सांस ले रहे हैं तो इसमें आप ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। तो अगर इसका एक्सचेंज अच्छे से नहीं हो पा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम है वर्क नहीं कर रहा है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम जब सही से वर्क नहीं करेगा तब आप ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे और कार्बन डाइऑक्साइड नहीं निकाल पाएंगे। तो यहाँ पर मेन प्रॉब्लम होगी रेस्पिरेटरी सिस्टम की। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा D, respiratory failure. Which asana is best asana for curing asthma. अब यहाँ पर चार आसन दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि अस्थमा को रोकने के लिए सबसे बेस्ट आसन क्या होगा कि जिससे अस्थमा ना हो। तो अस्थमा एक एलर्जी की प्रॉब्लम की वजह से होता है, जिसमें कोई भी वर्क आप करते हैं, फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, तो ये अचानक सांस लेने की समस्या शुरू हो जाती है और इस वजह से अस्थमा बढ़ जाता है। तो इसके लिए यहाँ पर सबसे फर्स्ट पोजीशन पर जो आसन दिया सुखासन। अगर आप सुखासन को करेंगे तो अस्थमा की समस्या जल्दी से जल्दी दूर हो जाएगी और आप ये भी मान लें कि इस आसन में अस्थमा की समस्या कम होती है। तो इस तरीके से ये योगा के टॉपिक से मैंने 9 क्वेश्चन आंसर की सीरीज ली थी जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो रही थी। इनकी तैयारी आप करते रहें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।